9 series, Redmi Note 10 series, Redmi Note 11, 12, 13 और Poco सीरीज में गाइस देखने को मिला है कि जो Xiaomi वाले हैं वो ग्लोबल के लिए अलग रोम बनाते हैं, इंडिया के लिए अलग और चाइना के लिए अलग। हे एवरीवन, कैसे हो सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे गाइस। तो mi news के एक और नए एपिसोड में आप लोगों का स्वागत है और आज की वीडियो में गाइस हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है Xiaomi के रिगार्डिंग, HyperOs 2.0 के रिगार्डिंग, नए सिस्टम ऐप के अपडेट्स के रिगार्डिंग, उसी के साथ गाइस नए गूगल प्ले सिस्टम अपडेट्स आए हैं उनके बारे में भी हम लोग बात करने वाले हैं। बट उससे पहले गाइस अगर आप लोग चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी कमाल की इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती रहे। तो सबसे पहले गाइस हम लोग बात करते हैं कि कौन से डिवाइसेस को देखने को मिले हैं नए अपडेट। तो यहाँ पे शुरू करते हैं गाइस। तो Xiaomi 11 Lite NE 5G के लिए गाइस पब्लिकली रोल आउट कर दिया गया उनका HyperOS का 1.0.4.0 का ऑफिशियल इंडियन स्टेबल अपडेट, जिसका साइज अराउंड 500 MB का था। और उसी के साथ गाइस इसमें आपको देखने को मिलता है लेटेस्ट जून का सिक्योरिटी पैच। बट अब जुलाई भी चल रहा है गाइस, तो मेरे हिसाब से तो जुलाई चलना चाहिए था, बट फिर भी आपको यहाँ पे जून का सिक्योरिटी पैच देखने को मिल रहा है। उसी के साथ गाइस यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे Xiaomi, Redmi, Poco devices को देखने को मिला है गाइस ब्लूटूथ का नया अपडेट, जिसका वर्जन है यहाँ पे 21.10.1, जो कि लेटेस्ट डिनोट करता है। इसका साइज 11 MB का है और इसमें जो व्हाट्स न्यू सेक्शन है गाइस उसको भी दिखाया गया है, जिसमें आपको देखने को मिलता है add support of more earphone models. उसी के साथ ब्लूटूथ सर्विस फ्रेमवर्क भी आपको देखने को मिल रहा है। तो ये आपके ब्लूटूथ वाले सेक्शन में देखने को मिलेगा, ना कि सिस्टम ऐप अपडेटर में। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है, अपने ब्लूटूथ वाले सेक्शन में जाके इसको अपडेट कर लेना है, जिसको आइडिया नहीं है इस चीज़ का। और ये मोस्टली सारे डिवाइसेस के लिए रोल आउट किया गया है, तो इस चीज़ का आप लोग ध्यान रख सकते हो। उसी के साथ गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो Xiaomi ने अपना जो ऑफिशियल वैक्यूम रोबोट है गाइस वो लॉन्च कर दिया है, जो कि आपको देखने को मिलता है Xiaomi robot vacuum cleaner X10। ये गाइस आपको 9 July को लॉन्च हो चुका है, जो कि आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि इसमें आपको फ्यूचर स्मार्ट लिविंग देखने को मिलेगा, ये अपने आप ऑटोमेटिकली प्लेस कर लेगा। ये गाइस 9 तारीख को ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है और जो वैक्यूम वाले प्रोडक्ट्स है, वैक्यूम रोबोट्स है, उनमें इनका जो प्राइसेस है वो काफ़ी कम है। बाकी कुछ स्पेशल डिस्काउंट्स भी है, तो आप लोग इनकी mi.com वाली वेबसाइट पर जाके चेकआउट कर सकते हो। बाकी मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा और इनका जो ओवरव्यू है गाइस वो भी काफ़ी सही लगा मुझे। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। मीडियाटेक ने गाइस अनाउंस किया अपना नया AI generated video technology. जी हाँ गाइस, यहाँ पे मीडियाटेक ने इसके रिगार्डिंग आपको देखने को मिलता है कि मीडियाटेक डायमेंसिटी 8300 और 9300 डिवाइसेस में गाइस आपको AI generated dynamic videos का फीचर देखने को मिलेगा, जो कि लोकल इमेज को कन्वर्ट कर देगा एक वीडियोस में, जो कि आप लोग अपने हिसाब से कस्टमाइज कर पाओगे। तो ये फीचर यहाँ पे ऑफिशियली मीडियाटेक ने अनाउंस किया है और सबसे पहले आप सभी को पता है कि Xiaomi, Realme वाले ये इसको टेस्ट करना ऑलरेडी शुरू कर चुके हैं, जो कि अपकमिंग आने वाले फ़ोन्स जो मीडियाटेक प्रोसेसर के साथ आएंगे उनमें देखने को मिलेगा। तो आप लोग उसके रिगार्डिंग एक्साइटेड हो या नहीं हो इस कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। नेक्स्ट न्यूज़ की बात की जाए गाइस तो वो आई है यूट्यूब की तरफ से। अगर आप लोग यूट्यूब यूज़ करते हो गाइस तो यूट्यूब ने एक फीचर अनाउंस किया है क्रिएटर के लिए, जो कि काफ़ी यूजफुल है। जिसपे होगा क्या गाइस कि अगर आपने कोई कॉपीराइटेड म्यूजिक यूज़ कर लिया और उसमें आपकी साउंड भी है, ठीक है, आपने बोला है कोई चीज़ और उसमें बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा है जो कि कॉपीराइटेड है, तो यूट्यूब क्या करेगा, आपकी आवाज़ को सेपरेट कर देगा और जो म्यूजिक है गाइस उसको म्यूट कर देगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है क्रिएटर्स के लिए। तो अगर आप लोग ये क्रिएटर हो तो इस वीडियो पे लाइक they सकते हो इस न्यूज़ के लिए। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस की Poco C55 के लिए भी गाइस इंडिया में रोल आउट कर दिया गया उनका HyperOS का 1.0.5.0 का ऑफिशियल इंडियन स्टेबल अपडेट, जिसका साइज 224 एमबी का है। और उसी के साथ गाइस इसमें भी आपको जून का ही सिक्योरिटी पैच देखने को मिला है, जिसके भी लिंक्स अवेलेबल हो चुके हैं, जो कि आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे, तो आप लोग सिंपली वहां से जाके अपडेट कर सकते हो। उसी के साथ गाइस Xiaomi 13 Pro के लिए भी गाइस MI पायलट टेस्टर्स के लिए HyperOS का 1.0.6.0 के अपडेट्स रोल आउट किए गए हैं। और इसी के साथ Poco f5 के लिए भी गाइस ग्लोबल में पायलट टेस्टर्स को HyperOs का 1.0.6.0 का ऑफिशियल ग्लोबल स्टेबल अपडेट देखने को मिला, जिसके official recovery ROM guys available हो चुकी है, जो कि अवेलेबल हुई है हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो सिंपली आप लोग वो भी जाकर चेकआउट कर सकते हो। जिन लोगों को नहीं पता हमारा टेलीग्राम चैनल कौन सा है, सिंपली टेलीग्राम पे जाओ, सर्च करो tech Stoker, आपको हमारा ही टेलीग्राम चैनल देखने को मिलेगा, जिसको ज्वाइन करके आपको वहाँ पे लेटेस्ट अपडेट के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन भी देखने को मिलती रहेगी। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस जियो, BSNL और सिम्स के बारे में। तो रिलायंस जियो ने गाइस लॉन्च किया अपना दिवाली ऑफर प्रीपेड प्लान्स के लिए, वो भी कुछ समय के लिए, जहाँ पे अगर आप लोग एडवांस में कोई भी रिचार्ज करते हो और प्लान क्यू में अगर वो वर्क नहीं कर रहा, आप उसका एडवांटेज ले सकते हो दिवाली ऑफर तक। तो ये गाइस काफ़ी अच्छी है कि आप लोग दिवाली ऑफर में कोई भी प्लान परचेज करते हो ऑटोमेटिकली क्यू में ऐड हो जाएगा और फ्यूचर में आपको और ज़्यादा चीपेस्ट प्राइस में देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे। उसी के साथ गाइस यहाँ पे आपको और भी इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि गाइस रिलायंस जियो ने अपना नया 5G data booster announce किया है, जो कि 51 से शुरू होगा। और उसी के साथ गाइस इसके रिगार्डिंग कुछ कंडीशंस है। These plans will work even if you don't have 2 GB plan. तो अगर आपके पास दो जीबी वाला डाटा वाला प्लान नहीं है तो भी गाइस ये वर्क करेगा, मतलब एक जीबी वाला है और फिर भी अगर आप लोग 51 का बूस्टर लगाते हो तो 5G स्पीड आपको देखने को मिलेगी सिर्फ एक जीबी तक की। उसके बाद जो डिफरेंट प्लान्स है गाइस आपको देखने को मिलते हैं वो 51, 101 और 151 का है, जहाँ पे ये तीनों हैं वो 5G वाले हैं और इसके अलावा जो भी आएंगे वो सारे 4G वाले होंगे। जहाँ पे आपको क्या देखने को मिलता है इसकी कंडीशंस, जहाँ पे आपको तीन प्लान देखने को मिलते हैं, जिसमें 51 वाला प्लान में आपको तीन जीबी डाटा 4G मिलेगा और अनलिमिटेड 5G मिलेगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। उसी के साथ डेढ़ जीबी पर डे वाला गाइस आपको प्लान देखने को मिलेगा, जो कि वैलिडिटी अराउंड वन मंथ तक होने वाली है और आप लोग गाइस इसको सिंपली 5G के लिए भी यूज़ कर सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे सेम यही कंडीशंस अप्लाई होंगी 101 वाले प्लान में, जिसमें आपको छः जी बी डाटा मिलेगा और एक सौ इक्यावन वाले प्लान में आपको नौ जी बी डाटा मिलेगा अनलिमिटेड 5G के साथ। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है गाइस, जो कि आप लोगों को एक नॉर्मल रिचार्ज के साथ 5G का अपग्रेड देखने को मिलेगा। तो इस चीज़ का गाइस यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिल जाती है। और इतना ही नहीं गाइस, अगर हम लोग सिम्स की बात कर रहे हैं तो BSNL ऑफर करने जा रहा है गाइस एक मंथ का फ्री ब्रॉडबैंड प्लान, वो भी सौ रुपये डिस्काउंट के साथ, मतलब पाँच सौ रुपये में आपको तीन मंथ का प्लान देखने को मिलेगा, जो कि आप लोगों को देखने को मिलता है मॉनसून डबल बोनेंजा, जो कि BSNL सर्विसेज के लिए है, ब्रॉडबैंड के लिए। तो अगर आप लोग ब्रॉडबैंड लगाना चाहते हो वो भी कम रेट में, तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा ऑफर देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोग सिंपली रिकमेंड कर सकते हो। रिलायंस की तरफ से ऑफर आया है तो बहुत जल्द गाइस यहाँ पे एयरटेल की तरफ से भी ऑफर आएगा, जो कि बहुत जल्द गाइस मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। Xiaomi ने अपनी होम स्क्रीन में गाइस एक नया सेक्शन ऐड किया गया है, मतलब अगर आप लोगों को गाइस कोई भी सॉफ्टवेयर वर्जन अपडेट करना है, वो सपोर्टिव नहीं है, आप फ्लैश करना चाहते हो, तो आपको कुछ इस तरह की स्क्रीन देखने को मिलेगी, जिसमें आपको देखने को मिलता है अनसपोर्टेड सॉफ्टवेयर, जिसमें आपको देखने को मिलता है कि अगर आपका डिवाइस चाइना है और उस पर अगर आप लोग ग्लोबल रोम रन कर रहे हो वो ऑटोमेटिकली ब्लॉक हो जाएगा। इंडिया में भी ऐसे बहुत सारे यूजर्स हैं जो ग्लोबल रोम यूज करते हैं तो उनमें कोई दिक्कत नहीं होगी, बट अगर आपका फोन चाइनीज है और उसमें अगर आप लोग ग्लोबल रोम यूज कर रहे हो देन आपको दिक्कतें देखने को मिलेगी। इसका रीजन बहुत सिंपल है कि जो Xiaomi वाले हैं वो ग्लोबल के लिए अलग रोम बनाते हैं, इंडिया के लिए अलग और चाइना के लिए अलग। तो चाइना में हमेशा से ही पावरफुल रोम्स यूज़ होती हैं, तो उस हिसाब से कंपेयर किया जाए तो इन्होंने काफ़ी अच्छा काम किया है। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो गूगल प्ले स्टोर में गाइस एक नया फीचर अनाउंस किया गया है कि अगर आप लोग किसी भी तरह की पेमेंट करना चाहते हो, ऐप परचेस करना चाहते हो, तो वहाँ पे एक नया ऑप्शन ऐड किया गया है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जिसमें आपको देखने को मिलता है आस्क समवन टू पे। तो अगर आप लोगों का कोई थर्ड पर्सन है तो आप लोग सिंपली उसको सेंड कर सकते हो, वो गाइस पे करेगा। तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे guys Redmi Note 9 series, Redmi Note 10 series, Redmi Note 11, 12, 13 और Poco सीरीज में गाइस देखने को मिला है नए ऑफिशियल Xiaomi के गूगल प्ले सिस्टम अपडेट्स, जिसका साइज अराउंड पचपन एम बी का है गाइस, और लेटेस्ट जुलाई का आपको देखने को मिला है सिक्योरिटी पैच, जो कि गूगल प्ले सिस्टम ऐप वाला है। तो इस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। ये आपको कहाँ मिलेगा, आप लोगों ने सेटिंग में जाना है, थर्ड नंबर पे आपको सिक्योरिटी स्टेटस मिलेगा, उस पर क्लिक करना है, नीचे चेक फॉर अपडेट देखने को मिलेगा, उस पर टैप करना है, आपको ये अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि आप लोग सिंपली अपडेट कर सकते हो। इससे आपके फोन में कोई भी इश्यूज देखने को मिलते हैं गूगल ऐप्स के रिगार्डिंग, तो वो टोटली फिक्स हो जाएंगे। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो Xiaomi अपकमिंग डेज में अपनी मिक्स सीरीज या फिर बोल सकते हो मिक्स फ्लिप सीरीज लॉन्च करने जा रहा है, जिसके रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ कंफर्मेशन आ चुकी है। Xiaomi going to launch Mix Flip and Mix Fold 4 in this month according to the rumour. 19 July को चाइना में इसको ऑफिशियली लॉन्च कर दिया जाएगा। तो मैं भी एक्साइटेड हूँ इस बार ये कौन सी नई टेक्नोलॉजी लेके आते हैं सामने। नेक्स्ट न्यूज की बात की जाए गाइस तो Redmi 13 5G को फाइनली लॉन्च कर दिया गया है इंडिया में, जिसका स्पेसिफिक प्राइस अराउंड चौदह हज़ार रखा गया है, जिसमें आपको डिफरेंट वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस आई हैं सामने। 6.7 इंच की full H D plus display, 120 hertz के रिफ्रेश रेट के साथ, gorilla glass, wet touch technology आपको देखने को मिलेगी, मतलब गीले हाथों से भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो। उसी के साथ आपको ड्यूल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है, एक सौ आठ एम पी का प्राइमरी कैमरा, मैक्रो सेंसर, तेरह एम पी का सेल्फी और 6.7 इंच की फुल एच डी प्लस डिस्प्ले, 550 निट की ब्राइटनेस। उसी के साथ आपको स्नैपड्रैगन 4 जेन 2 ए देखने को मिलेगा, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है गाइस, तैंतीस वोल्ट की चार्जिंग है, I P fifty three rating है, एंड्रॉइड 14 हाइपरओएस है गाइस, दो साल के एंड्रॉइड अपडेट्स है, तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट्स हैं और ड्यूल ग्लास टेक्नोलॉजी है गाइस। यू एफ एस 2.2 आपको देखने को मिलेगा, मोनो स्पीकर आपको देखने को मिलेंगे। छः एक सौ अट्ठाईस वाले का प्राइस चौदह हज़ार है और आठ एक सौ अट्ठाईस वाले का प्राइस पंद्रह हज़ार पाँच सौ है और आफ्टर ऑफर आपको ये तेरह हज़ार और चौदह हज़ार पाँच सौ में देखने को मिलेंगे, जो कि 12 जुलाई मतलब आज जो सेल हुई है उसमें। तो जिन लोगों ने परचेस किया गया इस कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और इसके प्रोज और कॉन्स की बात की जाए तो इसमें आपको smooth one twenty hertz full H D plus display देखने को मिल जाती है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, डे लाइट में कैमरा काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर जाता है और बैटरी लाइफ डिसेंट है।
इसमें कमियां है गाइस कि इसमें आपको थर्ड पार्टी ऐप्स बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं, ब्राइटनेस इतनी ज़्यादा इंप्रेसिव नहीं है और स्टीरियो स्पीकर्स नहीं है। इसके अलावा माइनस इश्यूज है जो कि टेस्टिंग के बाद सामने आएंगे, बट फिर भी आप लोगों को रेकमेंड करूंगा कि प्राइस रेंज में काफी अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद गाइस बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे गाइस Redmi K17 Ultra का गाइस लुक्स आ चुके हैं सामने। यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो गाइस, आपको बैकग्राउंड लुक और एक कलर देखने को मिलता है, आईफोन जैसे डिजाइन आपको देखने को मिल जाते हैं। साइड कॉर्नर में बैक में इनका Poco वाला कैमरा देखने को मिलता है फोर सेंसर्स के साथ। टेक्निकली एक तो फ्लैश है, बाकी तीन बड़े कैमराज हैं, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी मुझे। डिजाइन वाइज भी काफ़ी डिसेंट सा है। तो Redmi K70 Ultra के साथ वैसे भी HyperOs 2.0 अनाउंस किया गया है। देखते हैं गाइस क्या लॉन्च इवेंट में हमें HyperOs 2.0 देखने को मिलता है या फिर 1.5 भी देखने को मिलता है कि नहीं। सो, आज के लिए गाइस बस यही न्यूज़ थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई न्यूज़ के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।